So hello student, welcome to PrepShep। ठीक है, लास्ट क्लास में हमने वेक्टर्स के बारे में देखा था, पोजीशन वेक्टर वगैरह सब कुछ। ठीक है, इस क्लास में हम डायरेक्ट ट्रायंगल लॉ देखेंगे कि ट्रायंगल लॉ ऑफ एडिशन क्या होता है, है ना। देखो इधर कि यदि हमारे पास एक वेक्टर है, सपोज करो एक वेक्टर है दिस ए वेक्टर, है ना, और एक वेक्टर है दिस बी वेक्टर। ठीक है, अब हमें इन दोनों का रिजल्टेंट निकालना है। यदि हमें रिजल्टेंट निकालना है इन दोनों का, पूछा गया है मान लो यदि रिजल्टेंट निकालना, तो हमें ये पता है कि यदि इसको हम उठा के कहीं पे भी पटकेंगे और इसकी डायरेक्शन हमने चेंज नहीं की तब तक इसको कोई दिक्कत नहीं होगी। ठीक है, तो हमने क्या किया, इसको उठा के यहाँ पटक दिया बी को। तो ट्रायंगल लॉ ये बोलता है कि यदि इन दोनों का रिजल्टेंट है तो वो होगा क्लोजिंग साइड ऑफ ट्रायंगल। कौन सी साइड? क्लोजिंग साइड। ठीक है, और डायरेक्शन किस साइड में होगी? Direction will be from origin to end. ठीक है, तो ये होता है सिंपल ट्रायंगल लॉ। ठीक है, वैसे ही यदि इसको हम एक्सटेंड करें, यदि हमारे पास मल्टीपल वेक्टर्स हों तो फिर क्या होगा? मान लो यदि हमारे पास एक और उनको यदि हम पॉइंट टू पॉइंट अरेंज कर दें, है ना, यदि हमारे पास मल्टीपल वेक्टर्स हैं और हमने ऐसे अरेंज कर दिया उनको सभी को, उनकी डायरेक्शन चेंज नहीं की और उनको ऐसे एक के बाद एक के बाद अरेंज कर दिया, ठीक है, बहुत सारे हैं, क्या हो गया, A B C D E, है ना। तो जो हमारा रिजल्टेंट वेक्टर है वो होगा स्टार्टिंग पॉइंट से एंड पॉइंट तक, और इसका मैग्नीट्यूड तो ये हो गया और डायरेक्शन वो हो गई। ठीक है, तो ये होता है हमारा, यदि हम हमारे पास मोर देन टू वेक्टर्स हैं तो इसे बोलते हैं पॉलीगन लॉ, पॉलीगन लॉ। ठीक है, और इसमें यदि हम सारे वेक्टर्स का एडिशन करें A B C D E and F, तो ये होगा जीरो। ठीक है, लिख लो ये।
इनका स्टेटमेंट इज़ नॉट इम्पोर्टेंट, लेकिन फिर भी स्टेटमेंट भी यदि बोलेंगे तो if two vectors are added then the resultant vector will be the closing side of the triangle in the direction from A to B. बस ऐसे ही इसमें भी बोल सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा Parallelogram Law. Parallelogram जो लॉ है वो भी सभी लोगों ने पढ़ा होगा, और यदि मैं बोल दूं कि सभी लोगों ने पढ़ा होगा और मैं छुड़वा दूं तो कोई मतलब तो निकलता नहीं है, क्योंकि पढ़ाना तो सबको है। हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, हमारे कंसेप्ट्स की टेस्टिंग कर रहे हैं, ठीक है। यदि दो वेक्टर्स हैं जिनका ओरिजिन एक पॉइंट है, एक वेक्टर ये है, दूसरा वेक्टर ये है, ठीक है, एफ वन एफ टू, ठीक है। अब इसका रिजल्टेंट निकालना है तो हमें क्या करना है, तो सिंपल सी बात है, हमें तो सिर्फ ट्रायंगल लॉ पता था, है ना, तो हमने उसी का ही मदद करके क्या किया, हमें पता है कि यदि हमें ट्रायंगल लॉ लगाना है तो ये दोनों कंटिन्यूस होना चाहिए, है ना, तो इसका जो ये टेल है ये इसके हेड से मैच होना चाहिए, ठीक है। तो हमने इसको उसी की डायरेक्शन में यहाँ पे शिफ्ट कर दिया और उसका मैग्नीट्यूड भी वही रखा, दिख रहा है सबको, ठीक है। और अब ये हमारा हो गया रिजल्टेंट। ये जो अल्फा एंगल है यही एंगल यहाँ भी रख दो अल्फा, और मैग्नीट्यूड भी वही रख दो, ये हो गया एफ टू, ठीक है। And this will be the F R vector, ठीक है, ये वेक्टर्स चल रहे हैं एफ वन एफ टू, ठीक है। तो ये हो गया हमारा Parallelogram Law. उसमें हमने क्या किया, हमने जो वेक्टर्स का जो इस साइड पे है दोनों, उसको हमने शिफ्ट कर दिया और उसका एक रिजल्टेंट ले लिया। तो Parallelogram Law में यदि हम बोलें तो यदि दो वेक्टर्स को दो साइड की तरह यूज़ करें तो जो रिजल्टेंट वेक्टर है वो उसके डायगोनल के बराबर होगा और डायरेक्शन भी वही होगी। यदि इसका हम इसको यदि फर्दर कंटिन्यू करें तो ये जो हमारा है ये क्या है, जल्दी से बताओ, ये हो गया एफ टू कॉस ऑफ अल्फा और ये हो गया F two sine of alpha. यदि हमने इसको रिजॉल्व कर दिया, ठीक है, और इसका मैग्नीट्यूड निकालना है यदि हमें, तो F R, F R will be under root of इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर, तो ये हो गया आएगा हमारा F one plus F two cos of alpha का square plus F two sine of alpha का स्क्वायर। ठीक है, इसको सॉल्व करो, क्या आ रहा है, ये आ जाएगा एफ वन का स्क्वायर प्लस एफ टू का square plus two F one F two cos of alpha. ठीक है, तो हमें रिजल्टेंट डायरेक्ट फॉर्मूले से भी मिल जाएगा। और फॉर्मूला कहाँ से आया, जो बेसिक मेथड हमने यूज़ किए उससे आया। ठीक है, तो ये फॉर्मूला है, ये Parallelogram लॉ दो वेक्टर्स के बीच में यदि triangle law and parallelogram law दोनों में वैलिड करेगा। अब सामने आपके पास दो क्वेश्चंस हैं। सेकेंड वाला क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इजी है, मैं नहीं करवा रहा हूँ। थर्ड वाला क्वेश्चन करते हैं। ठीक है, थर्ड वाले क्वेश्चन में देखो कि when two forces are mutually at right angle then their resultant is 10 kilo newton, but when they are inclined at 60 degree then their resultant is five root six kilo newton. तो फाइंड किनको करना है, फोर्सेस को फाइंड करना है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्ड पढ़ लो अच्छे से। अब आप सोच रहे होगे कि सर ये क्वेश्चन तो हम बहुत बहुत बार मतलब हमने कर लिए हैं, तो सर क्यों करवा रहे हो? जो आपका GATE है उसमें जो सबसे ज़्यादा जो मिस्टेक्स होती है, यू वोंट बिलीव वो कौन सी मिस्टेक्स होती है, वो थर्ड क्लास में आप जो करते हो ना, जो थर्ड क्लास में आपने सीखा है प्लस माइनस करना सेकेंड या थर्ड क्लास में, उस, उसकी गलती होती है सबसे ज़्यादा। मतलब सोचो कि आप सिली मिस्टेक्स करते हो वहाँ पे, वो सिली मिस्टेक कंसेप्चुअल मिस्टेक नहीं होगी, क्योंकि कंसेप्चुअल मिस्टेक्स तो आप अननोइंगली करोगे ना, आपको पता ही नहीं है कंसेप्ट, तो वो तो आप ना चाहते हुए कर रहे हो। लेकिन ये प्लस माइनस होगा, या फिर आपने हड़बड़ाहट में टू प्लस टू एट कर दिया, या फिर two, two plus three six कर दिया, कुछ भी हो जाएगा। तो ये होता है GATE में। तो इसलिए शुरुआत से ही आप अपने आप पे देखो, सिली मिस्टेक्स होगी ना तो उसका एक बेसिक जो रीज़न है वो ये है कि आपने एक तो एक्सपेक्टेशंस बहुत बढ़ा रखी है खुद से कि मुझे पहली बार में ही 65 के 65 क्वेश्चन करने हैं, वो भी एक घंटे में, बाकी के जो दो घंटे हैं मैं उसमें वो करूँगा। नहीं, ऐसा नहीं होता। आपको ये मान के चलना है कि 65 क्वेश्चन छोड़ो, 60 भी क्वेश्चन आप सही से करते हो एक तीन घंटे में, वो मोर देन इनफ होता है। मतलब आपको आराम से करना है, आपको अन मतलब, ऐसा कुछ प्रेशर नहीं बनाना अपने आप पे परफॉर्म करने का, पहला। दूसरा, इफिशिएंसी खुद से रखो प्रोसेस में। आप जल्दबाजी करोगे और माइंड डिस्ट्रैक्ट करते रहोगे तीन से चार चीज़ें और आप स्टेप्स अवॉइड करते रहोगे तो सिली मिस्टेक्स होंगी होंगी, है ना। तो ट्राई करो कैलकुलेटर को अच्छे से यूज़ करो, वहाँ पे जो वर्चुअल कैलकुलेटर होता है, है ना, और स्टेप बाय स्टेप एक एक वर्ड ऑन द टेबल यदि बोला है, off the table, beside the table, या कुछ भी ऐसे जो प्रीपोजिशन भी होती है ना वो भी मैटर कर जाती है वहाँ पे। Percentage reduced by percentage reduction, समझ रहे हो ना, ये अपने आप में एक अलग मतलब निकल जाएगा यदि आपने जल्दबाजी में reduced by and percent reduction ऐसे कुछ में डिफ्रेंशिएट नहीं किया कि सबने सोचा कि रिडक्शन ही पूछा है तो नहीं होगा ऐसे, है ना। तो आपको एक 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 वर्ड को अच्छे से समझना है ना। तो इसलिए इनमें भी छोटे छोटे जो क्वेश्चन है ना, इनको मैं अच्छे से करते जाएंगे, ठीक है। यदि ये F1 और F2 है, उन्होंने बोला है कि यदि वो 90 डिग्री पे है तो उनका जो रिजल्टेंट निकलेगा कहीं पे भी ऐसा, ठीक है, उसकी उसका उन्होंने वैल्यू दे रखा है 10 किलो न्यूटन, डायरेक्शन हमें नहीं बताई, ठीक है। और जब ये F1 F2 60 डिग्री पे इंक्लाइंड है, कितने डिग्री पे, 60 डिग्री पे, ये हो गया F1 F2 60 डिग्री पे इंक्लाइंड है, तो जो इनका रिजल्टेंट है बीच से ही निकलेगा, ऑफकोर्स सी बात है, वो है five root six, five root six, ठीक है, किलो न्यूटन। तो क्या करना है हमें, दो बार फॉर्मूला लगाना है, एक इस वाले के लिए, एक इस वाले के लिए, ठीक है। यहाँ फॉर्मूला लगाओ, क्या हो जाएगा, F R one equals to under root of F one का स्क्वायर प्लस एफ टू का square plus two F one F two cos of theta, जो कि 90 डिग्री है, तो अभी थीटा लिख देता हूँ मैं, ठीक है। तो यहाँ से आ जाएगा हमारा 10, जो कि एफ आर वन है, equals to under root of F one का स्क्वायर प्लस एफ टू का स्क्वायर, और ये हो जाएगा 0 क्योंकि 90 डिग्री है, ठीक है। एक तो एक इक्वेशन क्या आ गई, एक इक्वेशन आ गई ये, ठीक है। दूसरी इक्वेशन, पहली इक्वेशन ये आ गई। दूसरी इक्वेशन में हमने वही करना है सेम, एफ आर टू का स्क्वायर, एफ आर टू का square equals to under root of F one का स्क्वायर प्लस एफ टू का square plus two F one F two cos of theta two, जो कि 60 डिग्री है, ठीक है। पुट करो यहाँ पे फाइव रूट सिक्स बोला था उन्होंने, ठीक है, equals to under root of F one का स्क्वायर प्लस एफ टू का square plus two F one F two cos sixty is one by two, तो गया ये। ये हमारे पास क्या है, जल्दी से देखो, J क्या है, डायरेक्ट पुट कर दें क्या, है ना, तो हमारे पास आ जाएगा फाइव रूट सिक्स का square equals to hundred plus F one F two. ठीक है, ये बताओ कितना होगा, one fifty equals to hundred plus F one F two. यहाँ से हमें मिल जाएगा एफ वन इक्वल्स टू कुछ भी एफ वन या एफ टू की एक की वैल्यू निकाल लो, वो हो जाएगी ये। ये एक और रिलेशन मिल गया हमें। ये सेकंड देखो दो इक्वेशन चाहिए कि यदि दो अननोन हो, दो अननोन क्या है हमारे पास एफ वन और एफ टू, तो हमारे पास दो इक्वेशन हमने बना ली, एक ये इक्वेशन और एक ये इक्वेशन। ठीक है, पुट कर दो, यहाँ पे पुट करेंगे क्या, इसको उठा के, इसको उठा के यहाँ पे हम पुट करेंगे तो ये हो जाएगा hundred equals to F one का स्क्वायर जो कि यहाँ हो जाएगा फिफ्टी बाई एफ टू का स्क्वायर प्लस एफ टू का स्क्वायर। ठीक है, ये हो जाएगा हमारा hundred equals to two five double zero by F two का स्क्वायर प्लस एफ टू का स्क्वायर। करो ये सोल्व करो, कैसे करना है। जनरली आपने क्वाड्रेटिक इक्वेशन में जो उसकी डिग्री देखी होगी वो क्या देखी होगी, टू। लेकिन यहाँ पे इक्वेशन क्या बनेगी, यहाँ पे इक्वेशन बन जाएगी, यदि मैं इसको यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दूँ, यहाँ पे भी मल्टीप्लाई कर दूँ, तो ये हो जाएगा हंड्रेड, हंड्रेड एफ टू का square equals to two five double zero, two five double zero plus F two to the power four. ये बन गई इक्वेशन। यदि इसको रीअरेंज करें तो ये हो जाएगा F two to the power four minus hundred F two का square plus two five double zero equals to zero. ठीक है, ये इक्वेशन क्वाड्रेटिक नहीं है, फोर, फोर डिग्री पॉलिनोमियल है, लेकिन इसे भी हम रिड्यूस कर सकते हैं। कैसे, यदि if we put, if we put, यदि ऐसी इक्वेशन बने तो हमें क्या करना चाहिए, if we put F R square equals to P, put करो यहाँ पे, तो ये हो जाएगा P square minus hundred P plus two five double zero equals to zero. अब क्या करना है, p equals to under root of, uh, p equals to minus b plus minus under root of b square minus four a c by two a. ठीक है, यहाँ से p की वैल्यू आएगी बताओ मुझे P की वैल्यू आएगी। P की वैल्यू यहाँ से आ रही है 50, तो हमारा जो F R two, sorry F two की, ये क्या लिखा मैंने, एफ टू है ना, एफ आर नहीं है, एफ टू है, ठीक है। तो एफ टू की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास अंडर रूट ऑफ 50, और उसको यदि हमने कहाँ पुट किया, कौन सी इक्वेशन आई थी हमारे पास कि F one will also be equals to ये, तो यहाँ से यदि हम निकालेंगे तो F two, F one will also be under root of fifty, और हमें मिल गया आंसर, ठीक है। लिख लो, ठीक है, समझ में आ रहा है सब कुछ, आराम आराम से अपन पढ़ रहे हैं, एक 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 चीज धीरे धीरे से, है ना। दो नंबर का है ये मतलब सब्जेक्ट, लेकिन ये सब है ना आप सोम में बहुत फ्रिक्वेंटली करोगे, इवन स्ट्रक्चर में, सॉइल में भी आप इनका यूज करोगे ही करोगे, तो इनको ऐसे इग्नोर नहीं कर सकते। नेक्स्ट हमारा क्या होगा, वेक्टर प्रोडक्ट, वेक्टर प्रोडक्ट या फिर वेक्टर मल्टीप्लिकेशन। नेक्स्ट हेडिंग है वेक्टर मल्टीप्लिकेशन। तो पहला है डॉट प्रोडक्ट। डॉट प्रोडक्ट क्या है बेसिकली, डॉट प्रोडक्ट को यदि कोई मैथमेटिक्स में इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ाएगा तो वो डेफिनेशन बताएगा। मैं इलेवन ट्वेल्थ वाले बच्चों को नहीं पढ़ा रहा हूँ तो मैं मैं क्या करूँगा, मैं उसका सिग्निफिकेंस बताऊंगा कि व्हाट इज डॉट प्रोडक्ट, ठीक है। डेफिनेशन एंड सिग्निफिकेंस में डिफरेंस है। जब आपको डेफिनेशन दी जाती है तो आपको अज्यूम कर, किया जाता है कि उसका आप सिर्फ आपने समझ लिया है, उसका अप्लाई कहाँ करना है वो आपको पता नहीं। अपन अप्लाई देखते हैं, ठीक है। यदि हमने एक वेक्टर लिया है बी वेक्टर और एक वेक्टर ले लिया है ए वेक्टर, ठीक है, तो कोई पूछ ले कि यार ये ए वेक्टर जो है ना, इसका इस बी वेक्टर की तरफ कितना इंक्लिनेशन है, है ना। कोई पूछता है ना आपके दोस्त से कि भाई उसका उस लड़की के तरफ कितना इंक्लिनेशन है, या फिर आप ऐसे पूछे तो ठीक है, उसको बताना हो तो हम क्या करेंगे, हम डॉट प्रोडक्ट ले लेंगे, क्योंकि डॉट प्रोडक्ट क्या करता है, डॉट प्रोडक्ट बेसिकली इसका यहाँ पे कंपोनेंट ले लेगा, ठीक है। तो जब हमें ये पूछा गया है, क्वेश्चन ये है कि इसका इंक्लिनेशन क्या है, तो हम क्या करेंगे, डॉट प्रोडक्ट ले लेंगे। तो डॉट प्रोडक्ट क्या हो जाएगा हमारा, ए डॉट बी उस वो क्या हो जाएगा, किसके बराबर होगा, magnitude of A magnitude of B cos of theta, ये हो गया theta, A B cos of theta, ये हो गया Dot Product। सेम यदि इसमें ए बी और बी ए भी फाइंड करेंगे तो बी ए भी सेम ही होगा। Dot Product की ये खासियत है। ए डॉट बी भी वही है, बी डॉट ए भी वही है, क्योंकि ये स्केलर प्रोडक्ट है। स्केलर प्रोडक्ट में भी बी डॉट ए भी करेंगे तो कुछ चेंज नहीं आएगा ना, ठीक है। तो ये होगा Dot Product. मतलब यदि हमें कभी भी किसी की भी, अ, डायरेक्शन में उसका कंपोनेंट निकालना है तो हम लेते हैं Dot Product, ठीक है। Dot Product में लिखो वेक्टर मल्टीप्लिकेशन में पहला डॉट और स्केलर प्रोडक्ट, डॉट और स्केलर, स्केलर प्रोडक्ट लिखना। It is the projection of first vector, it is the projection of first vector over the another vector, it is the projection of first vector over the another vector, ठीक है। इसका यूजेस कैसे है कि यदि हमें एक बॉक्स को, यदि हमने क्या किया, सपोज करो कि ये हमने बॉक्स लिया था और इस पे एक इंक्लाइंड फोर्स लगा दिया था, ठीक है। अब ये बॉक्स वाई डायरेक्शन में मूव नहीं हुआ और ये इस डायरेक्शन में मूव हुआ, ठीक है। तो जब इस डायरेक्शन में मूव हुआ तो जो वर्क किया होगा वो किसने किया होगा, जो इस फोर्स का मोशन के अलोंग जो कंपोनेंट है उसने किया होगा। तो इसलिए हमें Dot Product की ज़रूरत होती है कि भाई इसका फोर्स का मो-, उस मोशन की तरफ क्या कंपोनेंट है और उसने कितना वर्क डन किया है ना, ठीक है। आई जे के में यदि देखा जाए, यदि हमारा सेम यदि ये एक्स एक्सिस होता है ना, यदि ये हमारा two I cap plus four J cap था और ये एक्स एक्सिस था, एक्स ये हो गया वाई, है ना, तो इसका एक ये कंपोनेंट दो होता, कैसे आता, क्योंकि एक्स का, एक्स का वेक्टर क्या है, वन आई कैप, ये उसका डायरेक्शन है, या फिर हम बोले कि ये आई कैप से हमें डायरेक्शन मिल रहा है, तो हम इसका Dot Product लेंगे तो हमारा आई आई जो होगा, ये हमारा, अ, ए वेक्टर था, तो ए डॉट आई कैप है ना, तो ये हो जाएगा two I cap dot I cap, I cap I cap one हो जाता है, वैसे ही जे जे कैप भी J dot J one and K dot K भी वन है, ठीक है। और यदि हमारा I cap dot J cap या फिर जे जे डॉट के कैप या फिर के डॉट आई कैप या कुछ भी हो, ये सब ज़ीरो होगा। क्यों होगा ज़ीरो, है ना? क्योंकि जब यदि ये परपेंडिकुलर है, सपोज करो ए वेक्टर परपेंडिकुलर है और मुझे इसका कंपोनेंट निकालना है एक्स डायरेक्शन में, यहाँ एक्स डायरेक्शन में, तो ये तो एक पॉइंट आया ना जो कि निग्लिजिबल है, तो ज़ीरो हो जाता है, ठीक है। मतलब ये दोनों, ये क्या डिपेंड, ये क्या कंडीशन है, वेक्टर्स आर परपेंडिकुलर, और ये क्या है, वेक्टर्स आर पैरेलल, ठीक है। सेम समझ में आया। नेक्स्ट है हमारा क्रॉस और वेक्टर प्रोडक्ट, क्रॉस और वेक्टर प्रोडक्ट। Cross product को हमें समझना है थोड़ा सा, क्योंकि ये कम समझ में आता है। Cross product बेसिकली कुछ नहीं है, यदि आपको दो लोग, दो वेक्टर पता है और आपको एक ऐसा वेक्टर फाइंड करना है या फिर एक ऐसी डायरेक्शन में वेक्टर फाइंड करना है जो इसका भी परपेंडिकुलर हो दोनों का, ठीक है। मतलब ये हमारा एक वेक्टर है ए, ये वेक्टर है हमारा बी, देखे गए दोनों, ये ए वेक्टर है, ये बी वेक्टर है, चलो है ना, ठीक है। ये हो गया उनका एंगल थीटा। अब इन दोनों के परपेंडिकुलर यदि मैं कोई सा भी, यदि इसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन क्या है, ये डायरेक्शन है एक तो परपेंडिकुलर इसके, और एक डायरेक्शन ये है परपेंडिकुलर, सेम इसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन एक ये है और एक ये है, तो कॉमन दोनों में से कौन सी है, दोनों के परपेंडिकुलर वाली इस वाले प्लेन में। तो वेक्टर जब हम क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करते हैं तो हमें थ्री डी में घुस जाते हैं, है ना, आपका जो प्लेन चीज़ है वो थ्री डी में आ जाती है, और इसमें डायरेक्शन मैटर्स, ठीक है। ये वेक्टर प्रोडक्शन प्रोडक्ट क्यों है, क्योंकि हम ए क्रॉस बी करेंगे तो राइट हैंड थंब रूल के हिसाब से ए से बी की तरफ, तो डायरेक्शन इज दिस. वैसे ही बी क्रॉस ए करेंगे तो पहले बी की तरफ, बी से कर्ल करेंगे ए की तरफ, और ये, ठीक है।
So A cross B is mod, uh, mod of A mod of B sine of theta n cap, जो कि डायरेक्शन बताएगा, है ना। और समझ में आ गया ना, ए क्रॉस बी मतलब ए बी की तरफ कर्ल किया और डायरेक्शन ये, वैसे ही B cross A, B cross A और डायरेक्शन ये, तो मतलब मैग्नीट्यूड दोनों का सेम रहेगा लेकिन नेगेटिव में होगा। तो A cross B is not equals to B cross A, क्यों? क्योंकि डायरेक्शन चेंज है, है ना, वेक्टर में हमें दोनों देखना है, ठीक है। मतलब यदि ये सी है, सी वेक्टर है, तो ये होगा माइनस सी वेक्टर, ठीक है। तो ये होता है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन हमारा मोमेंट वगैरह ये सब क्रॉस मल्टीप्लिकेशन होता है। वहाँ पे m जो होता है, m moment is r vector cross F vector, है ना। तो अपन F vector cross R vector नहीं करेंगे क्योंकि ये सेम नहीं होता है, ठीक है। मोमेंट विल बी, ठीक है। वैसे ही यदि हमारा प्लेन वगैरह होता है, सरफेस होता है, तो उसका जो, यदि सरफेस में दो वेक्टर्स हैं हमारे, तो उसका जो नॉर्मल डायरेक्शन फाइंड करने के लिए भी हम Cross Product लेते हैं, है ना। तो Cross Product का सिग्निफिकेंस समझ में आ गया कि हमें यदि किसी भी प्लेन के परपेंडिकुलर कोई सा वेक्टर निकालना है तो हम क-, कैसे निकालेंगे, Cross Product लेके। एंड उस यदि किसी भी वेक्टर का किसी भी डायरेक्शन में हमें प्रोजेक्शन या फिर इंक्लिनेशन, जो कि मैंने बताया है किस टाइप का इंक्लिनेशन, यदि वो फाइंड करना है तो हम Dot Product लेते हैं, ठीक है। तो आज की क्लास में वेक्टर्स खत्म हो गए। वेक्टर्स नेक्स्ट क्लास में हम फोर्सेस, मोमेंट्स वगैरह इनके बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो वो सेकंड वाला क्वेश्चन कर लेना, बहुत ईजी है, बहुत ईजी है, ठीक है। तब तक के लिए टाटा, बाय बाय।